दोस्तों नमस्कार, वीज़ा ट्रैवल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आप मेरे साथ जानेंगे कि डमी टिकट क्या होता है, आप इसको कैसे ऑनलाइन बुक कर सकते हैं, वो भी बहुत ही बढ़िया तरीके से आपको सारा कुछ मैं समझाऊंगा। जो लोग नए हैं तो उनको भी सारी जानकारी, जिनको पता है वो प्लीज़ सुने आप, शायद आप कुछ ना कुछ नया सीख जाएं। तो दोस्तों डमी टिकट होता क्या है? डमी टिकट दोस्तों एक ओरिजिनल टिकट की तरह टिकट होता है, लेकिन इसमें आपका टिकट ऑनलाइन शो होगा। आप टिकट का पिनर नंबर डाल के ऑनलाइन उसको चेक करेंगे, आपका जो टिकट है ऑनलाइन दिखाएगा कंफर्म्ड। लेकिन दोस्तों इस टिकट के अंदर क्या होता है, पैसा जो कंपनी को, जिस कंपनी की ये टिकट होती है, हमने उसको पैसा नहीं दिया होता है, उसका जो पीनर होता है वो हमने होल्ड किया होता है। तो जो ट्रैवल एजेंट होते हैं उनके पास जो ट्रैवल के सॉफ्टवेयर्स होते हैं, उन सॉफ्टवेयर को जो एयरलाइन कंपनीज है उनको अलाउ करती है कुछ टाइम के लिए कि ये टिकट हमने ब्लॉक कर सकते हो आप। उस टिकट का जब तक हम पूरा फेयर का पैसा कंपनी को नहीं देते हैं वो ऑनलाइन कंफर्म दिखाएगा, लेकिन वो कंफर्म होता नहीं है। लेकिन जो एम्बेसी क्या बोलती है, एम्बेसी के रूल रेगुलेशन में दोस्तों ये लिखा हुआ है कि आप डमी टिकट, मतलब आप वहाँ टिकट होल्ड कर सकते हो। उनको आप बताते हो, ये जो एजेंट होते हैं उनको बताते हैं, एयरलाइन वालों को बताते हैं कि इस बंदे ने टिकट बुक करना है यहाँ से यहाँ तक। तो वो क्या बोलते हैं, कुछ दिन के लिए एयरलाइन बोलती है कि ठीक है भाई आप दिखा लो, क्लाइंट को दिखा लो कि भाई क्या टिकट है, उसकी जो सारी डिटेल वगैरह दिखा देते हैं। तो वो दिखाने के लिए उसको कंफर्म में डाल देती है। ये होता है डमी टिकट। ठीक है दोस्तों, इसको आप कैसे बुक कर सकते हैं मैं बहुत ही आसान तरीके से आपको सिखाने वाला हूँ। अगर आपको इस बात में कोई भी डाउट लगा तो आप बिल्कुल जरूर कमेंट करना। ठीक है, ये टिकट कंफर्म टिकट की तरह टिकट होता है, इसको आप एम्बेसी में बिल्कुल दे सकते हैं और ये टिकट जब तक आपका वीज़ा आता नहीं है कंफर्म दिखाएगा। अगर आप जहां पे मैं बता रहा हूं वहां से लेंगे तो आप वहां पे अगर वैसे बुक करेंगे आप तो आपका बिल्कुल काम हंड्रेड वन परसेंट हो जाएगा। तो दोस्तों बिना टाइम बर्बाद किए शुरू करते हैं। दोस्तों आपको करना क्या होगा, आपको गूगल के अंदर visa travel M dot com ये वाली वेबसाइट खोलनी है। सबसे पहले वाला लिंक जो आपके पास आएगा उस लिंक पे आपको क्लिक कर देना है। Visa V I S A T R A V E L M Dot com, visa travel M dot com, ये वाली वेबसाइट फ़र्स्ट वाला लिंक पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे, आपके सामने वीज़ा ट्रैवल की ऑफिशियल वेबसाइट खुलकर आ जाएगी। तो दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको ऊपर का इंटरफेस दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पे दो नंबर हाईलाइट किए गए हैं, आप इन दोनों नंबरों पे कांटेक्ट करके भी टिकट की जानकारी ले सकते हैं। और दूसरे नंबर पे आप मेरे कर्सर को देख रहे हैं तो इनकी मेल आईडी भी यहाँ पे दे रखी है, आप इस मेल आईडी से भी संपर्क कर सकते हैं। इनके ऑफिस का एड्रेस भी बिल्कुल प्रॉपर तरीके से दे रखा है। वर्किंग आवर्स इनके कब से कब तक आपको ये टिकट मिल जाएगी आप दे सकते हैं। और दोस्तों, एक बात आपको बतानी चाहता हूँ, ये जो seven five eight nine three six eight two three वाला थ्री वन वाला नंबर ये व्हाट्सएप के ऊपर भी है, इस पे आप व्हाट्सएप के ऊपर भी कांटेक्ट कर सकते हैं। तो वो दोस्तों, एक बात आपको और बतानी चाहूँगा, ये यहाँ पे इस वेबसाइट के अंदर एक व्हाट्सएप का ऑप्शन भी आ रहा है, इस पे आप क्लिक करके डायरेक्टली व्हाट्सएप पे इनको मैसेज सेंड कर सकते हैं। और दूसरी बात दोस्तों, डमी टिकट के बारे में भी आपको बता रहा हूं, लेकिन एक थोड़ी सी और बात बतानी चाह रहा हूं। इस वेबसाइट को आप अगर नीचे जाके सर्च करेंगे और इस वेबसाइट के अंदर आप सारी की सारी जानकारी बड़ी आसान तरीके से देख सकते हैं। Canada, Australia, USA, UK, New Zealand, Europe, इन सारी भी कंट्री के आप स्टूडेंट वीज़ा, टूरिस्ट वीज़ा के बारे में कोई भी जानकारी बहुत ही आसान तरीके से जान सकते हैं। यहाँ पे एक क्लिक पे आपको सारी की सारी जानकारी प्रॉपर तरीके से मिल जाएगी। दूसरी बात दोस्तों, इस ये जो कंपनी है बहुत ही कम रेट में वीज़ा प्रोवाइड करती है। इनका वीज़ा का रेट आप यहाँ पे देख सकते हैं, पाँच हज़ार रुपये यूएसए वीज़ा, पाँच हज़ार रुपये ऑस्ट्रेलिया वीज़ा, पाँच हज़ार रुपये यूके वीज़ा, पाँच हज़ार रुपये। और आपको एक बात बतानी चाहता हूँ, ये जो कंपनी है सेंट्रल गवर्नमेंट से रजिस्टर्ड कंपनी है और पंजाब गवर्नमेंट से भी रजिस्टर्ड कंपनी है। और इस कंपनी के ऊपर आप बड़े आराम से ट्रस्ट कर सकते हैं। आप इनकी हेल्पलाइनों के ऊपर नंबर कॉल करके आप उनसे पूरी की पूरी जानकारी ले सकते हैं। अभी हम डमी टिकट के बारे में जानकारी आपको दे रहे हैं। यहाँ पे दोस्तों जो ऊपर ऑप्शन दे रखे हैं, ऑप्शनों के अंदर आपको डमी टिकट का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। आप मेरे कर्सर की ओर ध्यान दें, यहाँ पे डमी टिकट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। आपको डमी टिकट के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे दोस्तों, आपके सामने एक फॉर्म खुल के आ जाएगा। ये फॉर्म में दोस्तों आपको डमी टिकट क्या होता है इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी दे रखी है। इसमें लिखा हुआ है कि ये जो डमी टिकट है आपको पूरी पे जो पैसा पूरा देने की ज़रूरत नहीं है, आपको कुछ पैसा अमाउंट पे करके आपको डमी टिकट मिल जाएगा। मैं तो इसको फ्री में ही डमी टिकट बोलूँगा क्योंकि इतने कम रेट में मार्केट में कहीं भी डमी टिकट प्रोवाइड नहीं होता है, और अगर होता भी है तो वो टिकट 24 घंटे के लिए ही होता है। ये जो टिकट कनाडा, अमेरिका, यूएसए कहीं भी आप लगा सकते हो, बहुत ही बढ़िया तरीके का टिकट आपको मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपको नाम डाल देना है, लास्ट नाम डाल देना है, एज पर पासपोर्ट के हिसाब से आपको सारा कुछ डालना है। अपना ईमेल आईडी डाल देना है, अपना कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे आपको डाल देना है। आपको अपनी कंट्री कहाँ से आपको जाना है, कहाँ पर आपको जाना है, कंट्री को आपको नाम लिखना है और उसका एयरपोर्ट ब्रैकेट में डालना है। इस तरीके से मैं आपको दिखा रहा हूँ। दोस्तों जैसे आपको मान लो सिंगापुर जाना है, ठीक है दोस्तों, तो सिंगापुर आपको कौन सा एयरपोर्ट लगेगा, वहाँ पे चेंगी एयरपोर्ट है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे चेंगी ब्रैकेट में लिख सकते हैं, तब उनको प्रॉपर पता चल जाएगा कि आपको कौन सा एयरपोर्ट चाहिए। अगर आप यहाँ पे चेंगी एयरपोर्ट नहीं लिखना चाहते हैं तो आप यहाँ पे सिंगापुर लिख दो और उसके बाद डेट आपको कौन सी को आपको फ्लाई करना है और आपको यहाँ पे अपना पूरा मैसेज प्रॉपर डेट के हिसाब से अपनी पूरी बात यहाँ पे लिख देनी है। मान लो आपने 10 तारीख को 10 10 को 2020 को जाना है तो आप यहाँ कमेंट में उस डेट को मेंशन कर देंगे। जो भी बात आपके मन में कोई भी डाउट, कोई भी बात है वो आप यहाँ पे कर देना है। और उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ सबमिट पे क्लिक कर देना है। मैं अभी आपको एक जानकारी के लिए फॉर्म भर के बता रहा हूँ। मान लो यहाँ पे मैंने बंदे का नाम डाल दिया एबीसी और यहाँ पे भी मैंने डाल दिया लास्ट नेम में भी एबीसी, एज पर पासपोर्ट के हिसाब से आप डालेंगे। तो यहाँ पे हमने मेल आईडी डाल दिया कोई भी ऐसे, ठीक है दोस्तों, या मैं अपनी आईडी डाल देता हूँ, ठीक है दोस्तों, मेल आईडी मैंने अपना डाल दिया। कॉन्टैक्ट नंबर दोस्तों मैं यहाँ पे ऐसे ही एक डाल दिया है। तो यहाँ पे कंट्री आपको कहाँ से जाना है, तो यहाँ पे आपको इंडिया हो गया ना दोस्तों, इंडिया। उसके बाद आपको इंडिया में कौन सा एयरपोर्ट से जाना है, तो मैं यहाँ पे बॉम्बे एयरपोर्ट या मैं यहाँ पे पंजाब का ही एयरपोर्ट चंडीगढ़ लिख देता हूँ, ठीक है दोस्तों।
चंडीगढ़ एयरपोर्ट। तो यहाँ पे मैंने इंडिया से आपको कहाँ कौन से एयरपोर्ट से जाना है यहाँ पे लिख दिया, और जाना कहाँ है सिंगापुर मैंने लिख रखा है। सिंगापुर का भी मैं एयरपोर्ट का नाम यहाँ पे डाल देता हूँ। ठीक है दोस्तों, आपको अगर एयरपोर्ट का नाम पता है तो आपको यहाँ पे डालना है, नहीं तो अदरवाइज आपको कॉल भी आ जाता है और आपसे पूछा जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको डेट कौन सी को यहाँ से ट्रैवल करना है, मान लो बारह बारह को आपको ट्रैवल करना है तो मैं यहाँ पे बारह बारह डेट डाल दिया। उसके बाद दोस्तों आपको वापस कब आना है वहाँ से, वो चीज़ यहाँ पे इस तरीके से आपको मेंशन करना है, बारह बारह टू तेईस बारह। इस तरीके से दोस्तों आपको यहाँ पे सारी जानकारी लिखनी है। उसके बाद आपको कोई भी मैसेज, आपके दिल में कोई भी डाउट, कुछ भी प्रॉब्लम है तो आप ये प्रॉब्लम यहाँ पे लिख सकते हैं। आप अगर इस तरीके से फॉर्म भर के भेजेंगे तो आपको कंटेक्ट कंपनी की तरफ से कॉल आ जाएगा और आपकी डमी टिकट बुक करके आपको व्हाट्सएप के ऊपर या आपकी मेल आईडी के ऊपर प्रोवाइड कर दी जाएगी। और ये जो आपको पेमेंट है ऑनलाइन ही आपसे, इसके लिए जो ये कंपनी सबसे पूरी मतलब इंटरनेट में आप कहीं भी सर्च करते रहो, इससे कम रेट में आपको सर्च नहीं मिल पाएगी डमी टिकट। और इनको पेमेंट आपको ऑनलाइन कैसे करना है वो भी आपको मैं दिखा रहा हूँ। इसके बाद ये फॉर्म भर के आपको यहाँ पे आपका कोई भी मैसेज एबीसी आपको लिख के इस फॉर्म को सबमिट कर देना है। अब सबमिट करोगे तो आपको यहाँ पे एक ग्रीन रंग का मैसेज दिखाई देगा कि आपकी जो मैसेज है वो सेंड हो चुकी है। तो अभी आपके सामने ये देखिए, ये मैसेज सेंड हो चुका है, thank you contacting us, we will be touch with shortly. वो बता रहे हैं कि आपसे हम जल्दी ही संपर्क करेंगे। तो इस तरीके से दोस्तों आपका मैसेज सेंड हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको अगर पेमेंट करना है तो आपको कंटेक्ट अस पेज में जाना है। कंटेक्ट अस पेज में दोस्तों इस कंपनी के अकाउंट डिटेल्स मिल जाएगी। हाल ही में इस कंपनी का एक ही बैंक में अकाउंट है जो कि है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, अगर आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में पेमेंट भेजनी चाह रहे हैं तो आप यहाँ से पूरी डिटेल उनकी लेकर तो वहाँ पे पैसा सेंड कर सकते हैं। और अगर उनसे कोई मैसेज वगैरह देना है तो आप यहाँ पे कंटेक्ट फॉर्म लगा हुआ है वो भी आप वहाँ पे कर सकते हैं। अगर उसके अलावा आप इनको पेटीएम करना चाहते हैं तो यहाँ पे एक पेटीएम का निशान लगा हुआ है, यहाँ पे आपको इसको क्लिक करना है, ये बड़ा होके आपकी स्क्रीन के ऊपर इस तरीके से आ जाएगा। ठीक है, अगर ये पेटीएम नहीं है आपके पास, आप गूगल पे करना चाहते हैं तो आप गूगल पे भी यहाँ से इनको फाइव डबल नाइन का करके उसकी स्क्रीनशॉट लेकर व्हाट्सएप पे भेज देंगे तो आपकी पेमेंट एक्सेप्ट हो जाएगी और आपका जो डमी टिकट है कुछ मिनटों में आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। और दोस्तों, ये कंपनी के ऊपर आप ट्रस्ट कर सकते हैं, घबराने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। इनका जो सारा एड्रेस है पूरा वेरीफाई है और ये गवर्नमेंट से रजिस्टर्ड कंपनी है। आपको पाँच सौ निन्यानवे रुपये के लिए बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है। आप इनसे और भी बहुत सारी सर्विस ले सकते हैं, आजमा सकते हैं इनको एक बार। तो आपको मेरा वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएँ। इस कंपनी में अगर आपको किसी में आपको आना है तो अभी कोरोना चल रहा है, क्लोज्ड दिखा रहा है यहाँ पे, तो अभी क्लोज्ड है क्योंकि यहाँ पे कोरोना चल रहा है, लेकिन इस मैप का एड्रेस भी यहाँ पे दिया हुआ है, पूरा एड्रेस इनका यहाँ पे लिखा हुआ है। तो दोस्तों, मेरी वीडियो आपको कैसी लगी, बहुत बहुत धन्यवाद। आप कमेंट में हमें ज़रूर बताएं और हमारे चैनल वीज़ा ट्रैवल एम को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।